भादवा शुक्ल पक्ष में चानणा गोगा को लेकर गोगा मेडियो में हुई विशेष पूजा अर्चना। शिव कॉलोनी में गोगा जी के निशान के साथ झारिया रवाना हुए भक्त। Churu में भादवा शुक्ल पक्ष नवमी को गोगा मेडियो में जाहरवीर गोगा जी की विशेष पूजा अर्चना की गई। गांव और शहरों में श्रद्धा, भक्ति, उत्साह और उमंग के साथ यह पर्व हर्षोल्लास पूर्वक मनाया गया। शहर के शिव कॉलोनी स्थित गोगा मेडी में सुबह से ही भक्तों का तांता लगा रहा। श्रद्धालुओं ने गोगा जी को खीर, चूरमा और नारियल चढ़ाकर खुशहाली की कामना की। गोगा भक्तों ने ढोल और बाटके की झनकार पर गोगा जी के निशान के साथ पारंपरिक नृत्य किया। हाथों में जहरीले सांपों को लेकर किया गया नृत्य लोगों के लिए कौतूहल का विषय रहा। बाद में गोगा जी की जोत लेकर श्रद्धालु निशान के साथ झारिया गांव स्थित गोगा मेड़ी रवाना हुए। ऐसी मान्यता है कि गोगा देव की पूजा करने से सर्पदंश से बचाया जा सकता है, इसलिए इस दिन नाग देवता की भी पूजा करने का विधान है। गोगा देव से जुड़ी एक लोक कथा के अनुसार गोगा जी का जन्म विक्रम संवत 1003 में Churu के गांव ददरेवा में चौहान वंश में हुआ था। गोगा जी गुरु गोरखनाथ के परम शिष्य थे। लोक कथाओं के अनुसार गोगा जी को सांपों के देवता के रूप में भी पूजा जाता है। राजस्थान के छह सिद्धों में गोगा जी को प्रथम माना गया है।
आज चांदना नवमी है और हम झारिये धाम के धोक लगाते हैं और आज का दिन बहुत ही महत्व, ढोल बजा के, निशान नचा के और इस प्रकार से पूजा अर्चना की जाती है।